नमस्कार दोस्तों, ये है मित्सुबिशी कंपनी के एसी का रिमोट है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको इस रिमोट के बारे में और इसको किस तरीके से यूज़ करना चाहिए, अगर रिमोट आपका वर्किंग नहीं कर रहा है तो उसको किस तरीके से reset करना है, अगर आपका एसी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम कर रहा है तो कौन से मोड के ऊपर चलाना चाहिए, उसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। आप इस वीडियो को एंड तक देखो। आप ये रिमोट अभी आपको ऊपर से ऐसा दिख रहा है, लेकिन इसको, इस फ्लैप को अगर नीचे खींचोगे तो इसके अंदर बहुत सारी कीज़ है। ऊपर खाली टेम्परेचर कम ज़्यादा और ऑन ऑफ करने के लिए बटन दिया हुआ है। इस बटन को दबाओगे ऑफ हो गया, इस बटन को दबाओगे ऑन हो गया, इसको दबाओगे टेम्परेचर बढ़ जाएगा, इसको दबाओगे टेम्परेचर कम हो जाएगा, राइट। ये ऊपर की मेन तीन कीज दी हुई है जो रेगुलरली अपने को यूज़ करने की जरूरत होती है। रिमोट के अंदर एक दो तीन चार, चार ब्रैकेट दिए हुए हैं। ऊपर अपने को मोड शो करेगा, इधर अपने को टेम्परेचर शो करेगा, इधर फैन स्पीड और स्विंग, दो स्विंग है, मतलब हॉरिजॉन्टल स्विंग और वर्टिकल एयर फ्लो एडजस्ट करने वाला स्विंग। वो स्विंग को किस, कहाँ पे सेट करना है वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। बाद में इधर आपको क्लॉक और डे दिख रहा है, मतलब मंडे और क्लॉक, इधर टाइमिंग अपन यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो इसको पहले मैं अपने को ओपन करके नीचे से, इसके नीचे जो भी सारी कीज़ है वो पहले दिखा देता हूँ, राइट। इसके बाद इनका क्या क्या फंक्शन है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये मोड का बटन दिया हुआ है, सबसे पहले मोड से स्टार्ट कर देते हैं। इसको दबाओगे तो अभी इसको ह्यूमिडिटी मोड पे चला गया अपना। उसके बाद ये अपना फैन मोड, इसके बाद ये ऑटो मोड और बाद में ये कूलिंग मोड। जो कूलिंग मोड होता है यहाँ पे अपना इंडोर आउटडोर चलता है। जैसे कि 20 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर सेट कर दिया तो इंडोर में अगर 20 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर अचीव कर दिया तो इंडोर यूनिट चालू रहेगा, लेकिन आउटडोर यूनिट अपना कट ऑफ हो जाएगा। ये है कूल मोड। बाद में ये ह्यूमिडिटी कंट्रोल करने के लिए इसका डिफ्रॉस्ट मोड, ऐसे अलग अलग नाम होते हैं बहुत सारे कंपनी में। इस मोड पे अपने को रूम के अंदर की ह्यूमिडिटी कमी करने के लिए अपन इसको यूज़ कर सकते हैं। बाद में ये फैन मोड, फैन मोड के अंदर खाली आपका इंडोर का ब्लोअर घूमेगा, मतलब इंडोर यूनिट के अंदर जो फैन लगा हुआ है उतना ही काम करेगा, आउटडोर यूनिट आपका इस मोड पे बंद रहेगा। इसके बाद है auto mode. Auto mode actually बहुत सारे कंपनी में अलग अलग टेम्परेचर रेंज होती है ऑटो मोड की, मतलब जैसे कि किस कंपनी में 26 होती है, किसी में 28 होती है, किसी में 24 होती है। ऑटोमेटिकली 24 या 26 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर लेके वो उसके हिसाब से काम करना चालू कर देता है ऑटो मोड में। फैन स्पीड ऑटोमेटिकली कम ज़्यादा होता है, मतलब टेम्परेचर अच्छे होने के बाद कम हो जाएगा इंडोर का फैन स्पीड। अगर हीट लोड बढ़ गया तो बढ़ जाएगा, और ऑटो का टेम्परेचर तकरीबन 26 डिग्री सेल्सियस रहेगा। 26 डिग्री सेल्सियस अचीव होने के बाद वो ऑटोमेटिक कट ऑफ भी हो जाएगा। ये ऑटो मोड का फंक्शन। उसके बाद इधर बटन दिया हुआ है लॉन्ग। ये लॉन्ग का अगर बटन इसको प्रेस कर दिया तो आपका जो वर्टिकल स्विंग है, मतलब जो सामने से स्विंग आपको हिलता हुआ दिख रहा है, जो ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रहा है, वो क्या करेगा, ऊपर के साइड में एडजस्ट हो जाएगा। जैसे कि डाइकिन में कॉन्डा एयर बोल के एक बटन दिया हुआ होता है, उसके अंदर भी वही फीचर है कि अगर उसको दबाया या इसको लॉन्ग का दबाया तो फ्लो आपका एयर का ऊपर के साइड में चलेगा, मतलब छत की तरफ से नीचे तक ऐसा कूलिंग मेंटेन करने की कोशिश करेगा।
उसके बाद ये इको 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 इकोनो कूल लिखा हुआ है, मतलब इकोनॉमिक कूल ऐसा दिया हुआ है यहाँ पे। अगर ये इकोनॉमिक कूल को आप दबाओगे, ये इकोनॉमिक कूल इसको दबाओगे तो इधर इकोनॉमिक कूल का सिंबल आया है। इसका मतलब ऐसा होता है कि इस इकोनॉमिक कूल पे आपका जो फैन स्पीड है और जो आपका कंप्रेसर बोल सकते हैं, अगर इन्वर्टर मशीन है, फैन स्पीड, कंप्रेसर स्पीड और इंडोर का ब्लोअर का स्पीड वो कम हो जाएगा और तकरीबन कम से कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करने की कोशिश करेगा। ये वेन दिया हुआ है, मतलब आपका जो फ्लो है वर्टिकल वाला उसको एडजस्ट कर सकते हो। इधर देखो अभी ये कंटिन्यूसली ऊपर नीचे होता रहेगा अगर ऐसा सिंबल आया तो। ऐसा आया तो ऐसा आया तो ऊपर की साइड में रहेगा, इसको दबाओगे और नीचे आएगा, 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 सबसे नीचे इस पे रहेगा, दोबारा दबाओगे कंटिन्यूसली फ्लो। उसी तरीके से सेम है, मतलब हॉरिजॉन्टल जो एयर फ्लो एडजस्ट करता है इसके लिए ये बटन दिया हुआ है, राइट, इसको आप भी सेट कर सकते हो। उसके बाद ये अपना बटन है पावरफुल, राइट। ये पावरफुल का अगर दबाओगे, इसको टर्बो भी बोलते हैं बहुत सारी कंपनी के अंदर, ये पावरफुल का अगर बटन दबाओगे तो आपका हाईएस्ट स्पीड के ऊपर इंडोर ब्लोअर, कंप्रेसर और फैन चलेगा और फास्टली कूलिंग मेंटेन करने की कोशिश करेगा। कभी भी आपको इस मोड के ऊपर एसी को नहीं चलाना है। जब आपको इंस्टेंट ज़रूरत है, 10-15 मिनट में फास्टली कूलिंग चाहिए, या आप धूप से आए हो या रूम का टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, हीट लोड बढ़ गया है, उस टाइप पे आप इसको दबा के आधा घंटा एक घंटा यूज़ करके दोबारा अपना नॉर्मल कूलिंग मोड पे यूज़ करना है। तो पावरफुल के ऊपर आपने को कंटिन्यूसली यूज़ नहीं करना है। बहुत सारे ब्रांड में इसके अलग अलग नाम है, turbo, power chill, power cool, powerful इसके अंदर नाम है। इस तरीके से ये बटन दिया हुआ है। इसके बाद ये आई सी ओ नाम का बटन है। आई सी ओ अगर बटन दबा दिया तो अपना रिमोट क्या हो जाएगा, इधर आपका लॉक हो जाए, सॉरी रिमोट जो है इधर ऑन ऑफ का फंक्शनिंग कर रहा है, लेकिन मेरे नॉलेज से बाकी सारे चीज़, एक सेकंड रुकिए, मैं आई सी ओ को एक बार देख लेता हूँ। ये आई सी ओ बटन के बारे में अभी तो मेरे नॉलेज में नहीं है इसका क्या फंक्शन है, बट मैं आपको इसके रिगार्डिंग जानकारी लेके डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उसके बाद ये चार कीज दिए हुए टाइमर के लिए, ऑन ऑफ करने के लिए और टाइमर कम ज़्यादा करने के लिए, राइट। इसका यूज़ कर सक करके आप वीकली टाइमर सेट कर सकते हो, मतलब पूरे वीक के वीक के लिए आप यहाँ से टाइमर सेट कर सकते हो। बाद में उसको एडिट एंड सेंड करने का ऑप्शन दिया हुआ है, इधर कैंसिल का बटन दिया हुआ है, इधर डेज सिलेक्ट कर सकते हो वन टू फोर डेज, और इधर से ये टेम्परेचर का बटन भी दिया हुआ है, मतलब कौन से डे पे आपको कितना टेम्परेचर रखना है उसके लिए दिया हुआ रहेगा। बाद में इसको और नीचे खींचोगे तो इसके नीचे आपको देखने के लिए मिलेगी इसके अंदर जो लगने वाली जो बैटरीज है वो बैटरीज आपको इधर देखने को मिल जाएगी। मैं इसको निकाल देता हूँ एक मिनट में। इधर देख सकते हो इसके अंदर 1.5 वोल्टेज की दो बैटरी लगी हुई है। बाद में इधर क्लॉक के लिए बटन दबाया हुआ है, क्लॉक को आप reset कर सकते हैं। बाद में इधर reset, remote को reset करने का बटन दबाया, इसको दबाया तो पूरा रिमोट reset हो जाएगा। अभी दोबारा सारे फंक्शन इसके ऊपर दिखना चालू हो जाएगा। मोड आप सिलेक्ट कर सकते हैं, टेम्परेचर कम ज़्यादा कर सकते हैं। इस तरीके से इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग फंक्शन है। इलेक्ट्रिसिटी सेव करने के लिए आपको तो जितना भी हीट लोड है उसके हिसाब से एसी बिठाना चाहिए। दूसरी चीज़ है एसी को इस तरीके से कूल मोड पे और आपको जो बॉडी के लिए कंफर्टेबल है तीस, चौबीस, पच्चीस डिग्री सेल्सियस या चौबीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रखना चाहिए।
तीसरी चीज़ आपके रूम के डोर्स वगैरह सारे क्लोज होने चाहिए, कहाँ से बाहर का ये रूम के अंदर नहीं आना चाहिए ताकि हीट लोड बढ़ा दे। इस तरीके से अगर आप इसको यूज़ करोगे तो आपका इलेक्ट्रिसिटी सेव हो जाएगा। अगर आपको भी इस तरीके से रिमोट के रिगार्डिंग कुछ प्रॉब्लम रहेगा आपको, या ऐसा आपको रिमोट अगर बाय का करना है तो इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से बाय कर सकते हो। Thank you everybody, thank you so much. अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।